सभी राजनीतिक पार्टियों का आतंकवाद के खिलाफ एक मंच पर एकत्रित होने की जरूरत है। करनाल में देर शाम पहुंचे पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस आतंकवादी विरोधी फ्रंट के राष्ट्रीय अध्यक्ष मनिंदरजीत सिंह बिट्टा। आपको बता दें, मनिंदरजीत सिंह बिट्टा ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा, प्रथम देश और देश का झंडा, पहले हम सब भारतीय, उसके बाद हमारा धर्म। बीते दिनों हरियाणा पंजाब शंभू बॉर्डर पर हुए किसान आंदोलन पर बोलते हुए कहा कि किसान पूरे हिंदुस्तान में है, अकेले पंजाब में नहीं है। आंदोलन करने का सबको अधिकार है, लेकिन आंदोलन के अंदर देश के प्रथम सेवक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में कहा जाए कि पहले फिरोजपुर में आए थे, बच के चले गए, अब बचकर नहीं जाएंगे। इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? पहले हमने भी देश के दो दो प्रधानमंत्रियों को खोया है, राजीव गांधी, इंदिरा गांधी। पंजाब के चीफ मिनिस्टर को खोया है। हमने पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम होते देखा और उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का खून पीते हुए इनको देखा है। अब भी यह चंद लोग खून के प्यासे हैं। मेरा सवाल है सिख समाज से कि वह इनके लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाते। बिट्टा ने कहा, मेरा धर्म भारतीय, मेरी जात वंदे मातरम, पहले मैं भारतीय, भारत माँ, फिर मैं सरदार हूँ। और वो सरदार जिसके लिए गुरु तेग बहादुर व गुरु गोविंद सिंह साहिब ने अपना जीवन बलिदान किया था। जब यूके, कनाडा, अमेरिका व जर्मनी के अंदर तिरंगे झंडे का अपमान होता है, क्या तिरंगा झंडा एक कौम का ही है? क्या तिरंगा झंडा सिर्फ हिंदू का है? जलियांवाला बाग के अंदर हिंदू, मुस्लिम, सिख व ईसाइयों का खून बहा है। उस लाल लहू से यह तिरंगा झंडा बुना गया है। किंतु जब तिरंगे झंडे को फुटबॉल बनाकर पैरों से रौंदा जाता है, मेरा सवाल है अपने सरदार भाइयों से, क्या आपको तकलीफ नहीं होती? प्रधानमंत्री मोदी द्वारा सिख कम्युनिटी सहित पूरे राष्ट्र के लिए बहुत कुछ किया है। उन्होंने तीन सौ सत्तर धारा हटाई। आज़ादी के बाद आज तक किसी ने भी रास्ता नहीं खोला। करतारपुर कॉरिडोर बनाया। गुरु गोविंद सिंह साहिब के साहिबजादों के नाम पर वीर बाल दिवस रखा गया। उन्होंने कोई एहसान नहीं किया, पर हमने भी उनकी कभी प्रशंसा नहीं की। हाँ, उनके लिए भद्र भाषा का प्रयोग जरूर किया। हरियाणा की धरती पर खालिस्तान के नारे लगे। हमने पंजाब में खालिस्तान के नारों को खत्म किया था। लाल किले पर तिरंगे झंडे का अपमान कर मेरा सवाल सिख कम्युनिटी को है, खालिस्तान न कभी बना था, न कभी बने देंगे। बंदी सिखों की रिहाई की मांग पर बिट्टा ने कहा, बंदी सिख किसे मानते हैं? यह बंदी सिख वह हैं जिन्होंने पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम किया, हजारों बहनों को विधवा किया, हजारों बच्चों को यतीम किया और उनकी रिहाई की मांग नाजायज है।
देखो, गैंगस्टर हो या टेररिज्म हो या खालिस्तान हो, सारी पॉलिटिकल पार्टियों को एक मंच पे इकट्ठे होने की जरूरत है, सब पॉलिटिकल पार्टियों। अब किसान आंदोलन जो पीछे हुआ, जो शंभू बॉर्डर पे सबका धरना हुआ, देखो किसान हिंदुस्तान में है, अकेले पंजाब में नहीं है, ठीक है ना, और तो कहीं धरना नहीं लगा। आंदोलन करने का सबको अधिकार है, ये देश लोकतंत्र है, पर आंदोलन के अंदर किसानों की बात नहीं कर रहा, पर आंदोलन के अंदर देश के प्रथम सेवक नरेंद्र मोदी जी के बारे में यह कहा जाए कि पहले फिरोजपुर में आए थे बच गए, अब बच के नहीं जाएंगे, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, ये मेरा सवाल है। हमने दो दो प्रधानमंत्री हिंदुस्तान में खोए हैं, हमने राजीव गांधी जी को खोया है, हमने इंदिरा गांधी जी को खोया है, हमने पंजाब के चीफ मिनिस्टर को खोया है, हमने पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम होते देखा है और उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का खून पीते हुए इनको देखा है। अब भी ये चंद लोग खून के प्यासे, मेरा सवाल है इनसे, तो सिख समाज से आवाज क्यों ना उठे? मेरा सवाल है, अपने अंदर किस बात का गरूर? मैं कहना चाहता हूं हम भारतीय हैं। मेरे से पूछो मैं कौन हूं पहले, जिसने काली निकाली निकाले, जिसने गंद बोलना बोले, मेरा धर्म भारत मां, मेरी जात बंदे मातरम, पहले भारतीय भारत मां, फिर मैं सरदार, वो सरदार, वो भारत जिसके लिए गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर गुरु महाराज ने चांदनी चौक में अपने शीश को निछावर किया था, वो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज जिनका जन्म स्थान पटना साहब, आखिरी स्थान महाराष्ट्र नांदेड़ साहब, वो भारत, वो भारत की बात करते हैं, वहां खालिस्तान की बात करते हैं। जब तिरंगे झंडे का अपमान होता है यूके के अंदर, कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर, जर्मनी के अंदर, जब तिरंगा झंडा क्या एक कौम का है? क्या सिर्फ हिंदू का ही है? नहीं, तिरंगा झंडा हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, जलियांवाला बाग के अंदर हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों का खून बहा है, उस लाल लहू से यह तिरंगा झंडा बुना गया है। पर तिरंगे झंडे को जब फुटबॉल बना के पैरों में रोदा जाता है, मेरा सवाल है अपने सरदार भाइयों के आगे सिर झुका करके, क्या आपको तकलीफ नहीं होती? मेरा सवाल है, जिसने गंद बोलना बोले तुम्हारी ऐसी की तैसी, प्रथम राष्ट्र भारत मां, तिरंगा झंडा पहले, कोई किसी की आवाज नहीं उठती। हिंदुस्तान के प्रथम सेवक नरेंद्र मोदी जी को गाली दी जाती है, उनको मारने की धमकी दी जाती है। होंगे bjp, हमें क्या लेना है? होंगे किसी पार्टी से, हमने क्या लेना है?
उन्होंने राष्ट्र के लिए कुछ किया है। उन्होंने तीन सौ सत्तर धारा हटाई है। उन्होंने करतारपुर साहब का रास्ता जो आज तक कभी किसी ने खोला नहीं आजादी के बाद, एक तरफ पुलवामा की घटना, एक तरफ पाकिस्तान में जंग की तैयारी, एक तरफ गुरु नानक देव जी का गुरपुरब, कहता जिंदा रहूं ना रहूं जंग भी हो जाए, पर गुरु नानक देव जी के चरणों में हिंदू मुसलमान सिख ईसाई हिंदुस्तान में मेरे सिख भाई हाजिरी भरेंगे। क्या किया नहीं? क्या गुरु गोबिंद सिंह महाराज के दो साहबजादों का नाम जो नींव में चनवा दिया गया, जंग में शहीद हुए, क्या वीर बाल दिवस नहीं रखा? एहसान नहीं किया उन्होंने? हमने अप्रिशिएट तो उनको कभी नहीं दिया किया, पर हमने गंदी भाषा का प्रयोग जरूर किया है। हमने जरूर ये कहा है फिरोजपुर से बच गए, पहले इंदिरा गांधी मारी, इस, इस कौन सा बॉर्डर, ये अपना सिद्धू बॉर्डर है ना, पहले इंदिरा गांधी मारी, अब मोदी जी आपको मार देंगे। बॉर्डर खोल दो पाकिस्तान के, हम दिल्ली कब्जा कर लेंगे, क्या करोगे दिल्ली? इनको पूछना चाहता हूं। ये कहते हैं दिल्ली कूच करेंगे, क्या करेंगे आगे दिल्ली में? क्या क्या आपने अच्छा कर्म किया था बताइए? किसान आंदोलन से क्या बदल गया? वो लाल किला जहां आजादी का पहला तिरंगा झंडा लहराया गया, जहां बाबा साहब अंबेडकर, जहां सरदार पटेल जी, जहां लाल बहादुर शास्त्री जी जहां खड़े थे, वो आजादी का तिरंगा झंडा लहराया गया। और वहां ने आपने ऊपर चढ़ के तिरंगे झंडे का अपमान करके पाकिस्तान को बता दिया। पाकिस्तान ने कहा हमने हिंदुस्तान पे कब्जा कर लिया, खालिस्तान बना दिया। तुम्हारी ऐसी की तैसी। खालिस्तान की बात करने वालों, ना खालिस्तान कभी बना था, ना बनेगा, ना कभी बनने देंगे। बनेगा गंदी हनेरी की तरह हमारी लाशों से गुजर जाएगा। क्या हमारी कौम के चंद लोगों से कभी आवाज उठी कि हमारी सिख कौम के ऊपर इन लोगों ने दाग लगा दिया? दिल्ली पुलिस के जवानों का क्या कसूर था? सी आर पी के जवानों का क्या कसूर था? सी I S F के जवानों का क्या क्या कसूर था? उनको पैरों में नीचे रोदा गया, उनको पकड़ पकड़ के नीचे बंद कर दिया गया। और दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी जी छब्बीस जनवरी को राष्ट्रपति जी के साथ वो शहीद जिन्होंने कुर्बानियां दी, भारत मां की सीमाओं की रक्षा करते हुए अपने बच्चों के साथ आए, जिनको सम्मानित किया, उनके बच्चे अपनी मां को पूछते हैं हमारे पिता ने इस भारत माता की आजादी की रक्षा के लिए शहादत दी। इस तिरंगे झंडे में हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों के खून के तिरंगे झंडे में लिपटी हुई बॉडी आई, उस तिरंगे झंडे का आज हम अपमान देख रहे हैं। एक पास सम्मान, एक तरफ अपमान। पर नरेंद्र मोदी जी कहते ना भाई ना, अपमानित आज कर देना, छब्बीस जनवरी का दिन दुनिया में हमें बदनाम कर देना, हमें कोई फिक्र नहीं, पर इस पगड़ी पे गोली नहीं चलेगी। अपमान सह कर लूंगा देश का, पर इस सरदार साहब की पगड़ी पे गोली नहीं चलेगी। लाठियां भी खा लेना, पुलिस को कहा नीचे रोदे रोद भी देना, नीचे फेंकने चले जाना, और इन पे लाठी ना चलाना। क्या कहीं लाठी चली? मेरा सवाल है अपने सिख भाइयों के, क्या भारत आपका नहीं है? क्या शहीद आजम भगत सिंह, क्या जलियांवाला बाग के हिंदू मुसलमान सिख ईसाई, क्या शहीद आजम उधम सिंह क्या राष्ट्र के लिए कुर्बानी नहीं दी थी? क्या महाराजा रणजीत सिंह जी जिनका काबुल कंधार तक राज था, उनकी पगड़ी पे आपने दाग लगा दिया? बोलने को तैयार ही नहीं। बिट्टा बोले तो गलत बोले, हिंदू बोले भाई तू फिरका परस्त, हिंदू भाई बोले तू bjp, हिंदू भाई बोले तू आर एस एस, हिंदू भाई बोले तू नफरत फैलाने वाला, तो सरदार कोई ना बोले, बिट्टा बोले तो गाली देंगे तुम्हारी ऐसी की तैसी। पहले भारत, उसके बाद कुछ और आता। मैं इनको चैलेंज करके कह देना चाहता हूं, मैं सुनता हूं बड़ा लोगों की बातें, परवाह नहीं करता मैं। जितना छेड़ोगे उतना भारत माता की रक्षा के लिए चौदह बार हमले सहे, हजारों बार सहेंगे, और भारत मां को आंच नहीं आने देंगे। खालिस्तान ना कभी बना था, ना कभी बनने देंगे। अरे कनाडा के अंदर, यू के के अंदर हमारे रोज तिरंगे झंडे का अपमान किया जाता है, मंदिरों पे हमले होते हैं, हमारी पगड़ी के रोज दाग लगाया जाता है, हम हिंदुस्तान में घूमते हैं, हमसे सवाल पूछे जाते हैं। सिख कौम तो मजलूमों की रक्षा के लिए बनी, सिख कौम तो बेसहारों की रक्षा के लिए बनी। सिख कौम ना होती तो आज देश ना होता, सिख कौम ना होती तो हमारा हिंदू भाई ना होता। ये क्या हो रहा है? कौन जवाब देगा? क्या गुरुद्वारा साहब में इकट्ठे होकर के सारे सिख भाई जिम्मेदार हमारे लोग, क्या गुरुद्वारा साहब में इकट्ठे होके बेटियां भाई बहन पत्रकार आपको बुला के सिर पे गुरु महाराज का पकड़ा बांध के कहेंगे हम खालिस्तान नहीं चाहते, हम भूखे नंगे पाकिस्तान से नहीं मिलना चाहते। जब पन्नू जैसे लोग भूखे नंगे पाकिस्तान के टुकड़ों पे पलने वाले, हमारा इससे कोई संबंध नहीं। ये हमारे गुरु गोबिंद सिंह जी का देश है, हमारे गुरु तेग बहादुर जी का देश, हमारा कोई इनसे मतलब नहीं। ये कौम के गदार है, ये देश के गदार है। क्या इतना कहने से भी हमें तरले मारने पड़ेंगे? बिल्कुल नहीं मारेंगे। हमारा हक बनता है, हमारा फर्ज बनता है। मेरे अंदर भी आग उठती है, मुझे भी बर्दाश्त नहीं होता कि दूसरों को क्यों नहीं होता। किसान आंदोलन भी, किसान आंदोलन के कौन खिलाफ है भाई? होना चाहिए, आपकी डिमांड आपको करनी चाहिए, पर यह तो कोई तरीका नहीं है कि बीच में घुस करके हरियाणा पुलिस इधर खड़ी है, उधर हम कहते हैं जी अब हम पतंग चलाएंगे, हम ड्रोन को फेंक देंगे। क्या यार, पगड़ी की इज्जत आप हमारी नुकसान पहुंचा रहे हो। को कहता जी इधर से तो होगा वो अथरू गैस छोड़ी जाएगी, हम उनसे इनको पीछे घुसेड़ देंगे। क्या हरियाणा का पुलिस का जवान, क्या पंजाब के पुलिस का जवान, क्या यू पी का, क्या फर्क है कोई? वो अपनी ड्यूटी देता है, कृपाने निकाल के डराते हैं। यार हमारी पहचान ये पगड़ी मानवता की रक्षा के लिए है। ये जो पगड़ी पहरावा है ये मानवता की रक्षा का है।
आपको पता होना चाहिए।
कैसे सुधार हो सकता है इसमें जो आपने बात?
जो एक ही सुधार, जितनी देर तक मैं फिर कहा, हिंदू कहे तो फिरका परस्त, हिंदू कहे तो नफरत फैलाने, हिंदू कहे तो bjp, हिंदू कहे आर एस एस, तो सरदार साहब नहीं बोलेंगे तो कैसे सुधार होगा बताओ ना।
हम्म
हम बोलेंगे नहीं, हम बोलेंगे नहीं। अरे कहो ना, हम भूखे नंगे पाकिस्तान के टुकड़ों पे पलने वालों के खिलाफ क्यों नहीं कहते, क्यों नहीं कहते? इतना क्या अहंकार है हमारे अंदर, किस बात का अहंकार? हमें गुरुओं ने नीचे सिर झुकाना सिखाया है, लड़ना सिखाया है मातृभूमि के लिए। वो एक अलग वक्त था जब मुगलों के साथ जंग थी। हमारी किससे लड़ाई है, मैं पूछना चाहता हूँ, किससे लड़ाई है? नरेंद्र मोदी जी से क्या लड़ाई है? लड़ाई किसी से नहीं है, इन चंद लोगों की लड़ाई इनकी बस इनके अंदर एक ही गरूर है, हिंदू हिंदू हिंदू, बस यही गरूर है जो मेरा जिंदगी का अनुभव है चंद लोगों का। जितनी देर तक गुरुद्वारा साहब में नहीं निकलेंगे ना, अब मैं क्या करनाल की बात करूं, एक एक बड़े संत महात्मा देखता हूं, पीछे फोटो किसकी है, जिनके कारण हमारी सिक्खी बदनाम हुई, जिनके कारण छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, जिनके कारण ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, जिनके कारण चौरासी के दंगे हुए, जिनके कारण उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम कर दिया गया, जिनके कारण हरमंदर साहब को कवच और ढाल बना दिया गया। अच्छी योधे, वाह योधे, क्या मतलब? किसी के हाथ में कृपान नहीं, किसी के हाथ में त्रिशूल नहीं, किसी के हाथ में बंदूक नहीं, अपने बच्चों के लिए रोटी कमाने के लिए एक व्यक्ति जा रहा है और आप देखते हैं इसके सिर पे पगड़ी नहीं और सरदार है तब भी पगड़ी नहीं, तू भी लाइन में लग जा, ठक ठक ठक, हम योधे, वाह योधे। योद्धा कौन होता है? जो मैदान जंग में लड़ाई लड़ता है, उधर भी बंदूक हो इधर हो। और रास्ते में ट्रेनों से निकाल करके हिंदू समझ करके आपने निशाना बना दिया, पच्चीस पच्चीस महीनों के सुहाग उजाड़ दिए, बच्चों के नीचे पेट्रोल की जगह खून नीचे टपकता हुआ देखा, अब भी कहते हम खून के प्यासे। क्या किसका?
आपको लगता है चौरासी के दंगे के वही जिम्मेदार थे जिनका आप जिक्र कर रहे हैं?
मेरी एक बात सुनो, चलो आज मैं तो बात करना नहीं चाहता था, अब आपने छेड़ ही ली, खून गर्म हो जाता है जब पुरानी यादें आती हैं। अगर खालिस्तान की बात में बात करते हैं, अगर छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम ना करते, अगर हरमंदर साहब को ढाल ना बनाते, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, सामने मंदिर हो या गुरुद्वारा साहब हो, मैं मैं अपनी बात करता हूं, ठीक है ना, मंदिर हो या गुरुद्वारा साहब हो, ठीक, सामने पुलिस हो या फौज हो, कंधे अंदर घुसने लगे, अगर मेरी जमीर और मेरी अणख है मेरे गुरु के प्रति, मेरे राम के प्रति, मेरे वाहिगुरु के प्रति, अगर मेरी जमीर है तो मैं छाती ठोक के कहूंगा, अगर अंदर जाओगे तो मेरी लाशों से गुजर जाना होगा, मेरा सीना पे गोलियां चलाओ, मेरे सीने पे बम चलाओ, मुझे पकड़ने आए हो ना आप, इसलिए हरमंदर साहब में घुसना चाहते हो ना, मुझे पकड़ने आए, लो अरे पकड़ो, फिर भी जाना है तो मेरे सीने पे गोलियां मारो, पर मेरे राम, मेरे गुरु महाराज गुरु रामदास के इस पवित्र स्थान को तपों से सजे हुए को एक कंकर भी ना लगे। लख लानत है, जमीर कहां चली गई यार हमारी। हमने अपने आप को बचाते बचाते हमने गुरु रामदास जी को ढहढेरी करा दिया, हमने अकाल तख्त साहब को ढहढेरी करा दिया। ये संतों को, महात्माओं को, धर्म प्रचारकों को कहना चाहिए। हम कहते हैं बंदी सिख छोड़ दो। बंदी सिख कौन होते पता? कौन होते बंदी सिख? आपसे पूछना चाहता हूं, जो रोज आवाज उठती है, कौन होते बंदी सिख?
जो इस समय जो इस वक्त जेल में बंद है उनकी तरफ से ये बात कहा जाता है।
आप जेल में जेल में बंद कौन है? जिन्होंने छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम किया, जिन्होंने उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का मार के खून पिया। और मेरी मेरी बात सुनो, जिन्होंने हजारों बहनों के सुहागों को उजाड़ा, जिन्होंने हजारों बच्चों को यतीम किया, जिनके हाथ में बंदूक नहीं थी, जिनके हाथ में तरचूल नहीं थी।
आप चाहते हैं जी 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 जी
आपने देखा ये हिंदू है? आपने देखा इस पे सिगरेट सिर पे पगड़ी नहीं है, उतारो इसको, ठक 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 मार दिया, वो बंदी सिख हो गए। मौत के सौदागर, मौत के सौदागर, इनमें बोलने किसी हिम्मत नहीं है किसी में। असलियत ये है, बस अस्सी सरदार, अरे इन चंद लोग, अरे मेरी बात सुनो, अरे बात तो सुनो, इन चंद लोगों को मैं कहना चाहता हूं, इसको योद्धे कहते हैं।
नहीं छूटने चाहिए बंदी सरदार जी।
निहत्थे लोगों को रास्ते में रेड़ी लगाई हुई, कोई रिक्शा पे जा रहा है, कोई मजदूर जा रहा है, कोई बिहार से आया, उसको आप गोलियां मार, उनको योद्धे कहते हैं। सवालों के जवाब हैं। योद्धा किसको कहते हैं? सामने चलती हो बॉर्डर पे गोलियां ठक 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 चले, फिर शहीद हो, जैसे जवान, जैसे गुरतेज सिंह बठिंडा का चाइना के अंदर बगैर बंदूक से कृपान निकल पच्चीस सैनिकों को ढेर कर दिया, उनको कहते योद्धा। इनको मैं बताना, उनको कहते योद्धा, इसको योद्धे नहीं कहते। आपके हाथ में बंदूक पकड़ा दें, आप रास्ते में मार दें तो कल को कहें आप योद्धे हो, मौत के सौदागर। मैं मौत के सौदागर कहूंगा। बोलने की हिम्मत नहीं है इनमें, जगाने की हिम्मत नहीं है इनमें। हाँ, एक हिम्मत है गाली देने की, गंदी बकवास करने की, इन चंद लोगों में हिम्मत है।
एक आखिरी सवाल, आप किस तरीके से देखते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यकाल जो रहा पूरे पिछले दस साल?
देखो जी, मेरा इलेक्शन से कोई मतलब नहीं, राजनीति से कोई मतलब नहीं। पचहत्तर साल की कैंसर की बीमारी है ना, पचहत्तर साल की कैंसर की बीमारी, वहां ना तिरंगा झंडा लहराया जाए, जवानों पे पत्थर फेंके जाएं, बहनों के सुहाग उजाड़े जाएं। हरियाणा के हर गांव के अंदर महीने में पचास पचास बॉडियां हिंदू मुसलमान ईसाई के तिरंगे झंडे में लिपटी हुई आए और ये कहा जाए कश्मीर हम ले लेंगे। आज कश्मीर के अंदर तिरंगा झंडा लहराया जाता, ना दंगे हुए, ना फसाद हुए, ना गोली चली, तीन सौ सत्तर धारा हट गई।
कहां जवान की शहादत होती बताइए, आज बताइए है? क्या मैं गलत कह रहा हूं? क्या मैं bjp की तारीफ कर रहा हूं? क्या मैं प्रधान मैं प्रधानमंत्री प्रथम सेवक के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ कर रहा हूं। हमें शहीदों के परिवारों से प्यार है, कितने बहनों के सुहाग उजड़ जाते थे। दूसरी आ जाओ, पांच सौ साल का खूनी इतिहास राम जन्मभूमि का, हजारों कुर्बानियां हो गई। हमारे राम लला जी, हमारे राम जी, हमारे उनके साथ हनुमान जी, झुग्गी झोंपड़ी में टेंट के आगे मिट्टी गट्टे में तूफानों में उनका अपमानित होते रहे। भगवान ने फरिश्ता दिया, नरेंद्र मोदी ने, भगवान ने फरिश्ता दे के भेजा नरेंद्र मोदी जी को, फरिश्ते के रूप में भेजा। ना दंगे हुए, ना फसाद हुए, ना गोली चली। जय श्री राम, राम जन्मभूमि का निर्माण हो गया। क्या कॉरिडोर हो सकता था? क्या ज्ञान जापी कभी सोच सकते कि ज्ञान जापी भी खुलेगा? अब तो मथुरा और काशी है। क्या सोचा था तिरंगा झंडा लहराया जाएगा चंद्रमा के ऊपर? क्या सोचा था कि दुनिया के अंदर इतना नाम होगा भारत मां का? कहां इंडिया को साइड में कर देते थे, आज कहते हिंदुस्तान हिंदुस्तान। ये आज
आप गए अयोध्या गए आप?
एक बार मैं अब नहीं गया, अब तो गया, मैं तो कई बार गया, मैं तो जाता हूं, कोई मैं दिखावे के लिए थोड़ा जाता हूं।
अब अब राम मंदिर के नहीं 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 जी।
मैं बार बार कहता हूं जय श्री राम, जय श्री राम। इनकी ऐसी की तैसी, जिसने जो करना कर ले। बार बार कहूंगा, आखिरी सांस तक निकलेगा, सतनाम वाहेगुरु, जय श्री राम, मेरा धर्म भारत माँ, मेरी जात बंदे मातरम। इनकी ऐसी तैसी नफरत करने वालों।